अधारा साल के बाद नितीज कुमार विदेश जा रहे हैं इन्वेस्मेंट लाने कहा या नहीं पता है इसकोटलेंड में इसकोटलेंड में कौन बड़ा भारी निवेसक वैठा हुआ है यह हमको नहीं मालू है नमशकार आप देख रहे हैं दर्श न्यूज और मैं हूँ यति आपके साथ बिहार के सहर सामी जन सुरात की सूत्रधारियानी प्रिशान्त के सोर जने हम पीके कैक के बुलाते हैं इन दिनों वर्तमान व्यवस्था परिवर्तन के अभियान के तहत विविन प्रकंडों में प प्रिशान्त की शोर जो कि अपने बेपाकी से बोलने वाले अंदास के लिए जाने जाते हैं उन्होंने सिम्नितीश कुमार पर तंज कसा है दरसल उन्होंने सिम्नितीश कुमार के विदेश दौरे पर जम कर हमला बोला है तंज कसते हुए उन्होंने कहा है कि 18 साल के बाद म वो भी investment लाने के लिए, वो Scotland जा रहे हैं, Scotland में जैसे कोई बड़ा निवेशक है जो उन्हें यहां investment दे देगा, उन्होंने ये भी कहा कि कुछ दिन पहले यहां के जो बिहार के पूर मुखमंत्री थे यानि कि तेज़श्वी यादव वो भी जापान गये थे, वहां से कितने पैसे वो लेकर आए, कितने का investment जापान से उनको मिला, तो साफ तोर पर कुल मिला कर पीके जो है, वो मुखमंत्री निटीश कुमार और तेज़श्वी यादव पर हमला वर होते दिखा दिए, कोई पहली बार नहीं होगा, जब उन्होंने इस तरीके की बाते कहीं हैं, और क्या कुछ कहना था, पीके का आप पहले स्वीडियो में सुनिये, इसके लिए जाने जाते हैं, स्कॉट्लेंड लोग मेडिकल की पढ़ाई करने जाते थे, तो स्कॉट्लेंड की इस नजविये से कुल दिल पहले उनके डेप्टी थे तेज़श्वी आगर तो जपान गये थे, कितना रुप्या आया वहां से, आपको पत्रकार कुल जबगा पर देखे होंगे जपान से, कितना जपानि नहीं हो इसका आगया या, इसकॉट्लेंड पहले उस कंट्री का जो चुनाओ है उस देश का जोग अमेरिका जाते हैं, यूरोप जाते हैं, जपान जाएंगे, मिलिलिस्ट में जाएंगे, जहांपर सर्क्लस क्यापिटल है, इस तो सुना अपने प्रशांत की सोड ने क्या कुछ बाते कहिए किस थरीके से उन्होंने मुख्यमंत्री नितीश कुमार और बिहार के पूर्व उप्वु मुख्यमंत्री तेश्वी यादों पर हमला बोला वहीं हम आपको बताते चले कि इस दौरान जब उनसे एक सवाल किया गया चुनाओ लड़ने को लेकर तुनोंने साफ तौर पर ये कह दिया है कि अभी वो चुनाओ नहीं लड़ रहे हैं प्रिशान्त की सोर नियागामी लोग सवा चुनाओ से वालमिकी से लड़ने की जब बात उनसे पूछी गई तुनोंने कहा कि जो घोशना उन्होंने एक बार कर दी है वो कर दी है वो उससे पीछे हटने वाले नहीं है उन्होंने साफ तोर पर कहा है कि अगर उन्हें चुनाओ लड़ना ही होता तो पद यात्रा की क्या जरूरत होती अभी के लिए इस खबर में इतना ही दर्श न्यूस पर खबरों का सिलसला जारी है आप देखते हैं दर्श न्यूस धन्यवाद